नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा लेने के लिए सही समय नहीं, Hemant soren. मुख्यमंत्री Hemant soren ने कहा है कि उन्होंने सीबीएसई बारहवीं बोर्ड की परीक्षा, प्रोफेशनल कोर्सेज एवं अन्य एंट्रेंस परीक्षाओं के आयोजन को लेकर राज्यवासियों से सुझाव मांगे हैं। ट्विटर और सोशल मीडिया के अन्य माध्यमों से अधिकांश लोगों का कहना है कि परीक्षा फिलहाल स्थगित होनी चाहिए। राज्य में कई बच्चे संक्रमित हुए हैं और वे अभी स्वास्थ्य लाभ ले रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्तमान हालात में अगर परीक्षा आयोजित होती है तो संक्रमण के फैलाव की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। झारखंड में खाद की कालाबाजारी करने पर कड़ी कार्रवाई, कृषि मंत्री। झारखंड के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख को बढ़ी हुई कीमतों पर खाद मिलने की शिकायत मिल रही है। इसे गंभीरता से लेते हुए उन्होंने सचिव को निर्देश दिया है कि इस संदर्भ में सभी जिलों के उपायुक्तों को जांच कर कड़ी कार्रवाई करने को कहें। इसके लिए टास्क फोर्स का गठन किया जाए और दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। बता दें, कृषि मंत्री ने कहा कि वित्तीय वर्ष 2019-20 के दौरान जिलों में ऐसी शिकायतें मिल रही थी, जिसके बाद खाद की कालाबाजारी करने वालों पर कार्रवाई की गई थी। झारखंड में ब्लैक फंगस को 24 मई को महामारी घोषित करने पर लगेगी मुहर। झारखंड अभी कोरोना की दूसरी लहर से जूझ रही है कि ब्लैक फंगस ने और परेशानी बढ़ा दी है। बता दें, 24 मई को होने वाली कैबिनेट की बैठक में इसे महामारी घोषित किया जा सकता है। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने जानकारी दी है कि Hemant soren सरकार इसे लेकर अलर्ट मोड पर हैं। बता दें, राजधानी रांची के रिम्स में ब्लैक फंगस को लेकर अलग वार्ड बनाया गया है। अभी तक राज्य में ब्लैक फंगस के 27 मरीज पाए गए हैं। झारखंड में जैक बारहवीं बोर्ड की परीक्षा पर सीएम हेमंत ने ट्विटर पर मांगी राय। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant soren ने बारहवीं परीक्षा को लेकर अभिभावकों, छात्रों और शिक्षकों से अपने फेसबुक पेज के जरिए सुझाव मांगे हैं। उन्होंने लिखा, प्रदेश के कक्षा बारहवीं में पढ़ने वाले सभी बच्चों के अभिभावकों, अध्यापकों एवं खुद छात्रों से इस वर्ष के बोर्ड की परीक्षा पर राय जानना चाहता हूं। कृपया अपने बहुमूल्य सुझाव कमेंट कर साझा करें। इससे मुझे भारत सरकार के साथ होने वाली बैठक में आपके विचार, सुझाव एवं परेशानियों को और भी बेहतर तरीके से रखने में मदद मिलेगी। बता दें, मुख्यमंत्री ने फेसबुक पेज पर जनता से इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर राय मांगी, जिसमें छः घंटे में ही 6000 से अधिक कमेंट्स और 350 लोगों ने शेयर किया है। झारखंड के रसोईया सह सहायिकाओं के मानदेय में 500 का इजाफा। मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत रसोईया सह सहायिकाओं के लिए राज्य योजना अंतर्गत दिए जाने वाले अतिरिक्त मानदेय में 500 रुपये का इजाफा किया गया है। अब इन्हें मानदेय के रूप में प्रति माह दो हजार रुपये मिलेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant soren ने मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत कार्यरत रसोईया सह सहायिकाओं को राज्य योजना अंतर्गत दिए जाने वाले अतिरिक्त मानदेय को लेकर उनचालीस पॉइंट सात आठ करोड़ रुपए व्यय करने की स्वीकृति दे दी है। यह राशि वार्षिक 10 माह के लिए है।
किसानों की समस्या का समाधान करे एफसीआई, नहीं तो दर्ज होगी प्राथमिकी, मंत्री मिथिलेश। Jharkhand के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने केंद्र सरकार के उपक्रम एफसीआई के लापरवाह रवैया पर कड़ी आपत्ति दर्ज कराई है। मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार के उपक्रम निरंकुश हो गए हैं। एफसीआई के मनमानी से किसान काफ़ी बेहाल हैं। एफसीआई के पदाधिकारियों व कर्मियों को चेताते हुए मंत्री ने कहा कि यदि इनके आचरण में सुधार नहीं होता है और शीघ्र ही धान की खरीदारी करते हुए किसानों की समस्या का समाधान नहीं किया जाता है तो इनके विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज करते हुए राज्य में इनके प्रचलन पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज, महामारी को लेकर लिए जा सकते हैं फैसले। कोरोना महामारी के बीच सोमवार को Jharkhand कैबिनेट की बैठक होगी। बता दें, Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant soren की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक होगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होने वाली इस बैठक में सभी कैबिनेट मंत्री मौजूद रहेंगे। बताया जा रहा है कि कोरोना वायरस की संभावित तीसरी लहर को लेकर इस बैठक में चर्चा होगी। सीएम सभी मंत्रियों से कोरोना की तीसरी लहर की रोकथाम और इससे संबंधित उपायों का विचार करेंगे। बता दें कि इससे पूर्व कैबिनेट की बैठक मार्च में हुई थी। कोरोना महामारी से बचाव और रोकथाम के लिए मुख्यमंत्री लगातार कदम उठा रहे हैं। Jharkhand शिक्षा परियोजना ने सभी डीईओ से बच्चों की संख्या से लेकर अकाउंट्स तक का मांगा आंकड़ा। कोरोना के कारण इस बार शैक्षणिक सत्र 2020-21 का विद्यालयवार आंकड़ों का संकलन पोर्टल यू डायल प्लस पर किया जाना है। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी सह जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को पत्र लिखकर आंकड़ों का संकलन कर पोर्टल पर अपलोड करने को कहा है। बता दें, इसे 30 जून तक पूरा कर लेना है। राज्य परियोजना निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने कहा कि सभी विद्यालय जहां कक्षा एक से बारहवीं तक के किसी भी कक्षा का संचालन होता है, वहां का आंकड़ा संकलन करना है। इसके तहत स्कूल में कक्षावार बच्चों की संख्या, कितने का खाता खुला है, कितने का आधार लिंक है, सहित अकाउंट्स आदि की जानकारी देनी है। राज्य में आपदा से निपटने के लिए डीजीपी ने जारी किए दो करोड़। राज्य में आपदा से निपटने और आकस्मिक व्यवस्था के लिए पुलिस को दो करोड़ रुपए की राशि मिली है। बता दें, राज्य पुलिस के डीजीपी नीरज सिन्हा ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। बता दें, चौबीस जिलों के एसपी व आईजी एसटीएफ को पुलिस बजट से यह राशि दी गई है। Jharkhand में तेरह सौ पैंतालीस नए केस मिले हैं। Jharkhand में सैंतीस मरीज की मौत हुई है। Jharkhand में कुल मौत की संख्या अड़तालीस सौ अड़तीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या उन्नीस हज़ार चार सौ निन्यानवे है। भारत में दो लाख बाईस हज़ार सात सौ चार नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या तीन लाख तीन हज़ार सात सौ इक्यावन है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस लाख सोलह हज़ार तीन सौ छप्पन है। भारत में तीन लाख दो हज़ार तिरासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं Jharkhand में भी तैंतालीस सौ पचहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं।
Jharkhand में 1345 मरीज मिले हैं, जो बोकारो से इक्यासी, चतरा पंद्रह, देवघर चौंसठ, धनबाद चौरानवे, दुमका बारह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ बहत्तर, गढ़वा चालीस, गिरिडीह साठ, गोड्डा बारह, गुमला छियासठ, हजारीबाग तिहत्तर, जामताड़ा पंद्रह, खूंटी सैंतालीस, कोडरमा तैंतीस, लातेहार इकसठ, लोहरदगा अट्ठाईस, पाकुड़ छः, पलामू संतावन, रामगढ़ अट्ठाईस, रांची एक सौ उनसठ, साहिबगंज बाईस, सरायकेला तैंतीस, सिमडेगा तिरासी, पश्चिमी सिंहभूम से चौरासी मरीज मिले हैं। Jharkhand में तैंतालीस सौ पचहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से एक सौ तिहत्तर, चतरा चार सौ तैंतालीस, देवघर चार सौ चौंतीस, धनबाद तीन सौ संतानवे, दुमका ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ पैंतीस, गढ़वा तीन सौ संतावन, गिरिडीह अठासी, गोड्डा पच्चीस, गुमला दो सौ इकतीस, हजारीबाग दो सौ बत्तीस, जामताड़ा सतहत्तर, खूंटी एक सौ पैंतालीस, कोडरमा चौरानवे, लातेहार दो सौ सत्रह, लोहरदगा बासठ, पाकुड़ बीस, पलामू एक सौ तीन, रामगढ़ एक सौ तीन, रांची छः सौ नौ, साहेबगंज नौ, सरायकेला छब्बीस, सिमडेगा बयासी, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ दो मरीज स्वस्थ हुए हैं। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand में सोमवार को उत्तर पूर्वी एवं दक्षिण पूर्वी भाग में कहीं कहीं मेघ गरज के साथ तेज गति से हवा का बहाव हो सकता है। मौसम केंद्र से मिली जानकारी के मुताबिक पूर्वी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां के अलावा धनबाद, गिरिडीह, देवघर, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ एवं साहिबगंज जिला में कुछ स्थान पर वज्रपात के भी आसार हैं। बता दें राज्य के अन्य जिलों में इस दौरान मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। Jharkhand सरकार को मिली बड़ी आर्थिक राहत, केंद्र ने नहीं काटे डीवीसी की तीसरी किस्त। भारत सरकार ने दामोदर घाटी निगम के बकाये की 714 करोड़ की तीसरी किस्त Jharkhand के खाते से नहीं काटी है। बता दें भारत सरकार की ओर से Jharkhand सरकार को इसकी जानकारी दे दी गई है। कोरोना काल में राज्य को इससे बड़ी आर्थिक राहत मिली है। कोरोना राहत के लिए कोष के संकट का काफी हद तक समाधान हुआ है। स्कूलों के शुल्क वसूली के खिलाफ अभिभावक संघ का राज्य स्तरीय आंदोलन 26 को। Jharkhand अभिभावक संघ की वर्चुअल बैठक रविवार को प्रदेश अध्यक्ष अजय राय की अध्यक्षता में हुई। बैठक में प्रदेश पदाधिकारी और विभिन्न जिला के अध्यक्ष महासचिव शामिल हुए। बैठक में शामिल प्रतिनिधियों ने एक स्वर से इस बात को रखा कि बंद स्कूलों द्वारा अभिभावकों से लगातार सभी प्रकार की फीस की मांग की जा रही है। फीस न देने पर बच्चों की ऑनलाइन क्लास बाधित की जा रही है। बैठक में आंदोलन चलाने को लेकर यह निर्णय लिया गया कि राज्य सरकार की ओर से जारी आदेश के प्रति प्रत्येक जिला मुख्यालय में डिस्प्ले की जाएगी। बता दें अजय राय ने बताया कि आंदोलन की शुरुआत 26 मई से राज्य स्तर पर शुरू की जाएगी। 26 मई को प्ले कार्ड के माध्यम से वर्चुअल धरना दिया जाएगा। पलामू में 25 और 26 को चलेगा विशेष टीकाकरण अभियान। 25 व 26 मई को पलामू जिले में विशेष टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। बता दें अभियान के तहत वैसे व्यक्तियों व लाभार्थियों को टीका दिया जाएगा जिन्होंने पहला डोज ले लिया है और उनका दूसरा डोज बाकी है या दूसरे डोज की टीका लेने से छूट गए हैं। इसके तहत कोवैक्सीन का टीका लगाया जाएगा। इसे लेकर पलामू जिले के वैसे पंचायतों में टीकाकरण केंद्र बनाया गया है जहां पहला डोज दिया गया था।
आज से रेलवे क्षेत्र के आसपास गांवों तक पहुंचेगा रेलवे सुरक्षा बल। रांची रेल मंडल के रेलवे सुरक्षा बल के जवान सोमवार से स्टेशन समीप के गांवों तक जाएंगे। वहां के लोगों को कोविड को लेकर जागरूक करने का कार्य करेंगे। यह अभियान मंडल सुरक्षा आयुक्त प्रशांत यादव के निर्देश पर चलाया जा रहा है। बता दें, इसमें अधिकारियों व जवानों का स्वेच्छा सहयोग लिया गया है। धनबाद की होनहार युवा फुटबॉल खिलाड़ी संगीता सोरेन की मदद के लिए देश के खेल मंत्री किरण रिजिजू ने पहल की है। बता दें, मंत्री ने लिखा है कि मेरे ऑफिस के लोग जल्द ही संगीता से संपर्क कर आर्थिक मदद करेंगे। बता दें, केंद्रीय खेल मंत्री ने रविवार को ट्वीट करते हुए लिखा कि मुझे जानकारी मिली है कि भारतीय फुटबॉल टीम का प्रतिनिधित्व करने वाली धनबाद की खिलाड़ी संगीता सोरेन ईंट भट्टे पर काम कर रही है। कोविड की वजह से वह आर्थिक संकट से गुजर रही है। संगीता का बेहतर जीवन स्तर देना हमारी प्राथमिकताओं में शामिल रहेगी। धन्यवाद।